हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे चैनल mehsaan stardust में। और व्यूअर, आज की इस वीडियो में हम बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के ऑलराउंडर एक्टर गोविंदा की पंद्रह अनरिलीज मूवीज़ की डिटेल आप व्यूअर्स के साथ शेयर करने जा रहे हैं। और हमारे आज का वीडियो भी हमारे चैनल के बहुत सारे व्यूअर्स की विश पर बनाया जा रहा है। उम्मीद करता हूं कि दीगर व्यूअर्स को भी ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। व्यूअर, गोविंदा की बात करें तो नाइन्टीज़ का एरा अगर देखा जाए तो कॉमेडी मूवीज़ के लिहाज से टॉप नंबर वन एक्टर थे गोविंदा, जहां पे रोमांटिक मूवीज़ के लिए शाहरुख खान पहचाने जाते थे और, और एक्शन मूवीज़ के लिए सनी देओल पहचाने जाते थे। तो वहां पर कॉमेडी, एक्शन और ड्रामा मूवीज़ के लिए सिर्फ एक ही चॉइस हुआ करती थी गोविंदा सर की। और ऐसे में पंद्रह ऐसी मूवीज़ हैं जो कि किसी न किसी वजह से रुक गई, अनरिलीज साबित हुई हैं, आज तक ये मूवीज़ रिलीज़ नहीं हो पाई हैं। उन पंद्रह मूवीज़ की डिटेल आज की इस वीडियो में आप व्यूअर्स के साथ शेयर करने जा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि हमारी आज की कोशिश भी आप व्यूअर्स को पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक्स ही हमारी असल अर्निंग है। तो चलें फ्रेंड, शुरू करते हैं हम अपना आज का ये वीडियो। व्यूअर, गोविंदा की सबसे पहली अनरिलीज मूवी का नाम है soorma. इस फिल्म को लेकर नाइनटीन एटी सिक्स में अनाउंसमेंट की गई थी और ये शुरुआती दौर था गोविंदा सर का, जब वो बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में इंटर हुए थे और एक ब्रेक डांसर के तौर पर वो काफ़ी पहचाने जाते थे। तो ऐसे में लेकर उनको एक्शन मूवी जिसमें उनका डांस भी होता है, लाजमी बात है, soorma नामी मूवी अनाउंस की गई, लेकिन ये फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक ही महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर ना आ सकी। और व्यूअर, गोविंदा की सेकंड अनरिलीज मूवी का नाम है मेरी प्यारी माँ। इस फिल्म को लेकर गोविंदा का नाम लेकर अनाउंसमेंट की गई थी और ये अनाउंसमेंट भी नाइनटीन एटी सिक्स में की गई थी और ये फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर ना आ सकी। और व्यूअर, गोविंदा की तीसरी अनरिलीज मूवी का नाम है जाने जाना। इस फिल्म को लेकर गोविंदा, शशि कपूर और मीनाक्षी के नाम लेकर नाइनटीन नाइंटी में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन ये मूवी भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर नहीं आ सकी। और व्यूअर, गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है जंगली। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था राहुल रावल ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, काजोल और परेश रावल के नाम लिए गए थे। और ये पहली फिल्म होती जिसमें गोविंदा काजोल के ऑपोजिट काम करते, लेकिन नाइनटीन नाइंटी सिक्स में अनाउंस की जाने वाली ये मूवी भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक ही महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर न आ सकी। और व्यूअर, गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है जवान। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था श्याम रल्हन ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, डिम्पल कपाड़िया और सोनम के नाम लिए गए थे और नाइनटीन नाइंटी टू में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी और ये फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, क्योंकि इसे भी कोई बड़ा फाइनेंसर न मिला तो ये फिल्म शूटिंग फ्लोर तक ना आ सकी।
और फ्रेंड गोविंदा को लेकर एक और अनरिलीज मूवी है हेरा फेरी। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था साजन के फेमस डायरेक्टर लॉरेंस डिसोजा ने और इस फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा और आसिफ शेख के नाम लिए गए थे और नाइनटीन नाइंटी फाइव में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन ये मूवी भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर तक ना आ सकी। और फ्रेंड गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है राजू राजा राम। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था डेविड धवन ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, सलमान खान, जैकी श्रॉफ और मनीषा कोइराला के नाम लिए गए थे और नाइनटीन नाइंटी सेवन में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन ये फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर तक ना आ पाई। और व्यूअर गोविंदा सर की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है दुल्हन दिल वाले की। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था जिमी निरूला ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा और रवीना टंडन के नाम लिए गए थे और इस फिल्म की अनाउंसमेंट सन दो हज़ार में की गई थी, लेकिन ये मूवी भी बड़ा फाइनेंसर न मिलने की वजह से शूटिंग फ्लोर पर न आ सकी और सिर्फ अनाउंसमेंट तक ही महदूद रही। और फ्रेंड गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी है याहू। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था संजय छल ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, सैफ अली खान, अमीषा पाटिल, जूही चावला और पूजा बटरा के नाम लिए गए थे। और ये पहली दफ़ा होता अगर ये फिल्म बनती तो सैफ अली खान और गोविंदा को एक साथ काम करने का मौका मिलता। सन दो हज़ार में अनाउंस की जाने वाली मूवी याहू, ये फिल्म भी फाइनेंसर न मिलने की वजह से सिर्फ अनाउंसमेंट तक ही महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर न आ सकी। और फ्रेंड गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है पड़ोसन और ये सुनील दत्त की पड़ोसन मूवी का रीमेक था जिसे डायरेक्ट करना था अजय पनसेकर ने और इस फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, संजय दत्त और कैटरीना कैफ के नाम लिए गए थे और इस फिल्म की अनाउंसमेंट दो हज़ार सात में की गई थी, लेकिन ये फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर ना आ पाई। और फ्रेंड इसी तरह गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है फेम। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था टिग्मांशु ढोलिया ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, सुनील शेट्टी के नाम लिए गए थे और दो हज़ार आठ में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन फेम मूवी भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर ना आ सकी। और फ्रेंड इसी तरह गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है हैप्पीली डिवोर्स्ड। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था इंदर कुमार ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए संजय दत्त, अनिल कपूर, गोविंदा और अक्षय खन्ना के नाम लिए गए थे और ये पहला मौका होता जहां पर इतने दिग्गज स्टार एक साथ काम करते। दो हज़ार दस में इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई थी, लेकिन इतनी बड़ी कास्ट को लेकर हैप्पीली डिवोर्स मूवी के लिए कोई बड़ा फाइनेंसर न मिला तो तो इस फिल्म को भी शूटिंग फ्लोर तक न ला सके इंदर कुमार सर। और फ्रेंड इसी तरह गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है शोमैन और इस फिल्म को भी डायरेक्ट करना था टिग्मांशु ढोलिया ने। फिल्म की लीड कास्ट के लिए गोविंदा, सुनील शेट्टी और रिमी सेन के नाम लिए गए थे और इस फिल्म की अनाउंसमेंट दो हज़ार ग्यारह में की गई थी, लेकिन यह फिल्म भी सिर्फ अनाउंसमेंट तक महदूद रही, शूटिंग फ्लोर पर ना आ सकी।
और व्यूअर इसी तरह गोविंदा की नेक्स्ट अनरिलीज मूवी का नाम है रन बोला रन। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे नीरज वोरा और फिल्म की लीड कास्ट में गोविंदा, तुषार कपूर शामिल थे और दो हज़ार तेरह में इस फिल्म की शूटिंग की जा रही थी। इस फिल्म की तकरीबन लगभग नब्बे परसेंट से ज़्यादा शूटिंग कंप्लीट कर दी गई थी, लेकिन फाइनेंस की कमी की वजह से इस फिल्म की शूटिंग रुकी और बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर नीरज वोरा की तबीयत ख़राब हुई और वो हॉस्पिटल में एडमिट हुए और, और दो साल से ज़्यादा अरसा हॉस्पिटल में एडमिट रहने के बाद नीरज वोरा की डेथ हुई, तो ये फिल्म भी डब्बे में बंद हुई है, तो आज तक ये फिल्म रिलीज़ नहीं की गई। और फ्रेंड इसी तरह गोविंदा की पंद्रहवीं अनरिलीज मूवी का नाम है पार्टनर टू। इस फिल्म को डायरेक्ट करना था डेविड धवन ने और फिल्म की लीड कास्ट के लिए सलमान खान, गोविंदा और संजय दत्त के नाम लिए गए थे। और पार्टनर मूवी की सक्सेस के बाद पार्टनर टू अनाउंस की थी डेविड धवन ने। दो हज़ार पंद्रह में इसकी अनाउंसमेंट हुई थी और गोविंदा और सलमान खान के साथ इस फिल्म में संजय दत्त को भी प्लस किया जाना था, लेकिन इतनी बड़ी कास्ट की इस फिल्म के लिए कोई बड़ा फाइनेंसर ना मिला। और साथ ही साथ दूसरा कारण ये था कि सलमान खान के पास डेट नहीं थी इस फिल्म के लिए, तो ये फिल्म डिले होते होते दो हज़ार पंद्रह से इस फिल्म को अनाउंस किया गया था, लेकिन ये फिल्म इतनी डिले हो चुकी है कि अब इन तीनों स्टार के साथ तो मुझे नहीं लगता कि ये फिल्म आगे जाके शूट की जा सके। और फ्रेंड ये था हमारा आज का वीडियो और आज की इस वीडियो में हमने गोविंदा सर की पंद्रह अनरिलीज मूवीज़ की डिटेल आप व्यूअर्स को प्रोवाइड की है। व्यूअर गोविंदा सर की इन पंद्रह अनरिलीज मूवीज़ में आपके हिसाब से कौन कौन सी ऐसी मूवीज़ है जिन्हें रिलीज़ होना चाहिए था और जो कि पॉजिटिव इम्पैक्ट दे सकती थी गोविंदा सर के करियर में? कमेंट सेक्शन में इन पंद्रह मूवीज़ में अपनी फेवरेट मूवीज़ के नाम मेंशन करना ना भूलिएगा। और आने वाली वीडियोस में आप बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े किन किन सुपरस्टार एक्टर, डायरेक्टर या प्रोड्यूसर्स के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में उनका नाम मेंशन करें, मैं उनके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा।
तो फ्रेंड जाते जाते एक बार फिर आपसे कहता चलूं कि हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल mehsaan stardust को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। हमारा आज का वीडियो देखने का आप तमाम व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया।